हेलो दोस्तों, Anju ki rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं उड़द दाल के दही बड़े। दही बड़े कैसे बनाएंगे हम आपको पूरा दिखाएंगे। आप लोग पूरा वीडियो को वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। dahi vada बनाने के लिए हमने धुली हुई उड़द दाल ली है और इसको हमने रात भर के लिए पानी में भिगो दिया था। ये 250 ग्राम उड़द की दाल है और इसी से हम बड़े बनाएंगे। तो ये दाल हमारी अच्छे से भीग चुकी है। अच्छे से साफ पानी से हम इसको धो लेंगे। करीब 2-3 पानी से हम इसको धोएंगे क्योंकि ये मार्केट से आती है और गंदी भी होती है, तो इसलिए 2-3 पानी से धोना बहुत ज़रूरी है। तो एक पानी से हमने धो लिया है और दोबारा से फिर से हम इसमें साफ़ पानी डालेंगे और इसको हम 2-3 बार धो लेंगे। और धोने के बाद हम इसको मिक्सी जार में डालेंगे दोस्तों। और इसका हमको एक बहुत बढ़िया सा पेस्ट बनाकर तैयार करना है। बहुत मोटा आपको नहीं रखना है और एकदम महीन भी आपको नहीं करना है। तो हम ये मिक्सी जार में डाल दिए हैं और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन भी आपको लेना है। यहाँ पर आप लहसुन ले लीजिए और हरी मिर्च ले लीजिए। तो यहाँ पर 5-6 कलियाँ हमने लहसुन की ले ली हैं। थोड़ा सा हमने जीरा डाल दिया है और हमने 3 हरी मिर्ची डाल दी है। जैसे आपकी दाल ज़्यादा है तो आप ये मिर्ची और लहसुन बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर सब कुछ डालकर हम इस पर ढक्कन लगा देंगे और इसको हम पीस लेंगे। दोबारा जो हमारी बाकी की दाल है उसको भी हम पीसेंगे। तो आप दाल देख लीजिए, कुछ इस तरह की दाल रहेगी। बहुत पतली भी दाल हमने नहीं पीसी है और बहुत मोटी भी हमारी दाल नहीं है। तो ये कुछ इस तरह से हमारी दाल है। ऐसे ही दाल आप बनाइएगा, जब भी पीसिएगा आपकी दाल ऐसी होनी चाहिए इस तरह से। जब आप थोड़ा मोटी दाल से बड़े बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी दाल के बड़े बनकर तैयार होंगे। और ये उड़द दाल के बड़े हैं, इसमें हम थोड़ा सा बेसन भी ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर आप इसमें चने की दाल भी भिगो सकते हैं इसके साथ। और यहाँ पर अब हम कुछ मसाले मिलाएंगे। तो ये हमारा सूखा मसाला है जिसमें धनिया, जीरा और लाल मिर्ची पाउडर है, वो हमने डाल दिया है। और हम नमक डाल देंगे स्वादानुसार। तो आधा चम्मच के करीब हमने नमक डाल दिया है। कटा हुआ हरा धनिया हम डाल देंगे। अगर आप बच्चों के लिए नहीं बना रहे हैं तो कटी हुई हरी मिर्ची भी इसमें आप डाल सकते हैं। तो ये सारे जितने भी मसाले हमने डाले हैं इनको सबको हम एक साथ मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से हमको इस दाल को फेंट लेना है क्योंकि हम अगर अच्छे से नहीं फेंटेंगे तो हमारे बड़े नहीं फूलेंगे। इसमें हम कोई सोडा या बेकिंग पाउडर वगैरह कुछ नहीं डालेंगे। ऐसे ही हम बनाकर आपको दिखाएंगे और बहुत ही फूले फूले से हमारे दही बड़े बनकर तैयार होंगे। और थोड़ा सा इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें बेसन मिलाएंगे। लगभग 3 से 4 चम्मच हम बेसन लेंगे क्योंकि हमने यहाँ पर चने की दाल नहीं भिगोई थी। तो आप जब भी दाल भिगोएं तो चने की दाल भी थोड़ी सी भिगो दीजिए, इससे आपके बड़े बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होंगे। तो ये हम बेसन भी मिला देंगे और बेसन मिलाने के बाद इसको भी हम अच्छे से इसी के साथ फेंट लेंगे।
नमक अगर आपको कम ज़्यादा लगे तो आप नमक थोड़ा सा घटा बढ़ा भी सकते हैं। नमक हम अपने हिसाब से डाले हैं, आपको जितना पसंद है आप उस हिसाब से नमक डालिएगा। और वैसे भी हम लोग जब भी दही बड़े खाते हैं तो ऊपर से भी नमक डालते हैं, चाट मसाला वगैरह हम ऊपर से डालकर ही दही बड़े खाते हैं। तो अगर नमक आप ज़्यादा ना डालें तो ही अच्छा होगा। तो यहाँ पर हमने बेसन को भी अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे इस तरह से। रखने के बाद कम से कम हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे ताकि ये हमारी दाल और अच्छे से फूल जाए और बड़े हमारे खूब फूले फूले से बनकर तैयार हों। थोड़ी सी दाल उठा करके हम पानी में डालेंगे। तो जैसे हम पानी ले रहे हैं, थोड़ा छोटी कटोरी में हमने थोड़ा सा पानी ले लिया है और इसी में हम थोड़ी सी दाल डालकर चेक करेंगे। जब दाल हमारी ऊपर आ जाएगी तो आप समझिएगा कि आपकी जो दाल है बहुत अच्छी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम दही को रेडी कर लेते हैं। तो हमने आधा किलो दही लिया है। दही हमारा बहुत गाढ़ा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला देंगे। लगभग तीन से चार चम्मच पानी हम इसमें मिलाएँगे और मिलाने के बाद इसको हम थोड़ा सा चला देंगे, मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे। अगर आपको पतला दही बनाना है तो आप पानी ज़्यादा ले लीजिए, दही थोड़ा कम कर दीजिए। तो यहाँ पर हम गाढ़ा गाढ़ा दही रखे हैं। अब हम गैस पर बर्तन रख देंगे। गैस पर हम डाल देंगे सरसों का तेल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में भी इस दही बड़े को फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सरसों के तेल में बड़े बनाएँगे। तो ये हम एक एक छोटा छोटा करके डालेंगे। आप चाहें तो गोल बड़े भी बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर गोल बड़े नहीं बना रहे हैं। हम पकौड़ी के शेप में बड़े बनाएँगे। तो इस तरह से आपको जब ये तेल गर्म हो जाए तभी आपको डालना है। तो गैस का फ्लेम आप यहाँ पर थोड़ा तेज़ रखिएगा और जब आपके बड़े पकने लगें तब आप गैस का फ्लेम स्लो करिएगा। तो यहाँ पर हम उड़द की दाल का पेस्ट हाथों से उठा उठा कर थोड़ा थोड़ा सा डाल रहे हैं। आप चाहें तो चम्मच की मदद से भी इस तरह गोल गोल से बड़े बना सकते हैं। तो इस तरह से आपको दूर दूर डालना है, एक में सटा कर नहीं डालने हैं। और ये जब पकने लगेंगे तब हम इसको उलट पलट करेंगे। अभी हमको बिल्कुल इसको टच नहीं करना है। तो ये देख सकते हैं कि हमने सारे बड़े डाल दिए हैं और ये बड़े हमारे नीचे से पक चुके हैं। अब हम इनको थोड़ा सा चलाएँगे। चलाने के बाद हम इसको पलटेंगे भी। तो अभी पहले नीचे से हम अच्छे से पका लेंगे। ये दही बड़े हमारे फूलने शुरू हो चुके हैं। आप देख रहे हैं कि इसका शेप डबल हो चुका है। जितना हमने बनाया था ये हमारे बड़े फूल गए हैं और इस तरह से आपको पलट पलट कर इनको पका लेना है। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसको सेकना है। बिल्कुल हमें कच्चा नहीं रखना है दोस्तों। बहुत ही धीमी आंच पे हम इस जगह पे पका रहे हैं। जब आपके बड़े ऊपर नीचे दोनों तरफ से उठ जाएं, ऊपर की तरफ उठने लगें, गोल्डन ब्राउन हो जाएं, तभी आप इसको किसी दूसरे बर्तन में निकाल दीजिएगा। थोड़ा सा साइड में आप रोक कर रखिए ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो बड़ों का बाहर निकल जाए। और नहीं तो आपके बर्तन में तेल आ जाएगा। तो ये प्रोसेस आप लोग ज़रूर करिएगा। जब भी कोई तेल में तलने वाली चीज़ बनाएं तो आप कढ़ाई में थोड़ी देर ज़रूर रोक कर रखें ताकि सारा तेल निचुड़ जाए। दोबारा से भी हम और अभी हमारे पास दाल है तो हम उसके भी बड़े बना लेंगे और एक एक करके सारे बड़े हम बनाकर तैयार कर लेंगे। जैसे हमने पहले पकाए थे उसी तरह से हमें ये वाले बड़े भी पकाना है। और एक बर्तन में हमको पानी ले लेना है और जो बड़े हमने बना कर रखे थे वो बड़े हम इसी पानी में डाल देंगे। पानी में जब हम बड़े डाल देते हैं तो हमारे बड़े बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं और उसके बाद ही हम इसको दही में डालेंगे। तो ये बड़े हमारे लगभग पाँच मिनट तक पानी में पड़े रहेंगे। उसके बाद ही हम इसको निचोड़ निचोड़ कर दही में डालेंगे। तो दही भी हमारा परफेक्ट तरीके से रेडी हो चुका है। आपने देख लिया, हमने पानी मिलाकर पहले ही इसको तैयार करके रख लिया था और अब हम पानी से बड़े निचोड़ेंगे और निचोड़ कर इसको हम दही में डालेंगे। बहुत ही आराम से आपको निचोड़ना है। हम आपको दिखा देते हैं कि किस तरह से हम निचोड़ रहे हैं। बस ऐसे ही आपको मुट्ठी में लेना है और बड़े को दबा देना है, क्योंकि ये बड़े हमारे बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। अगर आप तेज़ी से इसको दबा देंगे तो ये फूट जाएंगे, तो इसलिए हम बिल्कुल हल्के हाथों से इसको दबाएंगे। जो इसमें पानी आ चुका है वो पानी पूरा हमें बाहर निकाल देना है और जो बाकी के हमारे बड़े बनकर तैयार हुए थे वो भी हम इसी पानी में डालेंगे और इसको भी हम लगभग 10 मिनट के लिए रख देंगे और 10 मिनट के बाद इसका भी पानी हम निचोड़ लेंगे। तो इस तरह से आपको बड़े बनाने के बाद पानी में डालना है, 10 मिनट के बाद निचोड़ कर दही में डालना है। अभी हमने दही में कोई मसाले नहीं ऐड किए हैं और जितना भी हमारा जो पहले का डाला हुआ बड़ा है वो हमने नीचे दबा दिया है और ऊपर ऊपर जो भी बड़े दिखाई दे रहे हैं वो भी हम दही में दबा देंगे ताकि ये बड़े हमारे खूब अच्छे से फूल जाएं। बहुत ही सरल रेसिपी है दोस्तों, बहुत आसानी से आप इसको बना लेंगे और इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो ये सारे बड़े हमने दही में डुबो दिए हैं और ये लगभग 15 से 20 मिनट में पूरी तरह से भीग जाएंगे और इसमें हम मसाले बाद में मिलाएंगे। पहले हम इसमें तड़का लगा देते हैं। तड़का लगाने के लिए हम एक छोटा सा चमचा लेंगे और उसी चमचे में हम डाल देंगे तेल। आप चाहें तो फ्राई पैन में भी इस तड़के को बना सकती हैं। यहाँ पर हम लेंगे एक चम्मच सरसों दाना। जब सरसों दाना हमारा खूब अच्छे से तड़कने लगेगा तभी हम इसमें डालेंगे जीरा और हम दो लाल मिर्ची भी ले लेंगे। इसको हमने लाल मिर्ची को हम दो टुकड़ों में तोड़ तोड़कर डालेंगे। इस तरह से आप भी इसमें तड़का लगाइए, जीरा और लाल मिर्ची का तड़का ज़रूर डालिए, हींग ऊपर से थोड़ी सी डाल दीजिए। इस तरह जब आप तड़का लगाकर दही बड़े बनाएंगी तो बहुत ही स्वादिष्ट दही बड़े बनकर तैयार होंगे। और ये तड़का हमारा पक चुका है अच्छे से और अब हम इसको उठाकर दही में डाल देंगे।
दही में डालने के बाद हम इसके ऊपर से फिर से ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने के बाद दो मिनट के बाद हम ढक्कन को फिर से हटा देंगे और अब हमारे दही बड़े बनकर पूरी तरह से तैयार हैं। जो तड़का है हम पूरे में फैला देंगे कि चारों तरफ हमारा तड़का पहुंच जाए और जब हम दही बड़े निकालेंगे तो ये तड़का हमारा अंदर तक पहुंच जाएगा और ये दही बड़े हमारे खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो अब हम एक प्लेट में निकाल कर आपको चेक भी करा देते हैं दोस्तों कि ये हमारे दही बड़े कितने ज़बरदस्त बने हुए हैं। जो पहले के दही बड़े हमने डाले थे वही वाले हम दही बड़े निकाल रहे हैं और ये दही बड़े हमारे बहुत अच्छे से फूल चुके हैं। तो आपने देखा कि कितनी जल्दी ये हमारे दही बड़े बनकर तैयार हैं और ये फूल भी गए हैं पूरी तरह से। जब भी आपके घर पे कोई भी मेहमान आने वाले हों तो आप जल्दी से दही बड़े बना सकती हैं, उनको खिला सकती हैं और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इमली की चटनी भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन हम इसमें इमली की चटनी नहीं डालेंगे। हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और ऊपर से कुछ मसाले और डालेंगे और हम इसमें काला नमक भी डालेंगे, क्योंकि हमने दही में कोई नमक मसाले वगैरह नहीं डाले थे और पहले से दही में नमक वगैरह नहीं डालना चाहिए, इससे दही आपका बहुत जल्दी खट्टा हो जाता है। तो ये इस तरह से हमने निकाल लिए हैं एक प्लेट में और अब हम ऊपर से नमक डालेंगे इसमें दोस्तों। तो रेसिपी हमारी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऊपर से हम सूखा मसाला मिलाएंगे, थोड़ा सा चाट मसाला हमने लिया है, थोड़ा सा काला नमक लिया है और ये सब सारे मसाले हमने एक ही में मिक्स कर लिए हैं और ऊपर से हम इस तरह से डालेंगे और इसको खाएंगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं।